राष्ट्रोन्नति के पथ पर नित्य प्रेरणा। एक दिन, एक पृष्ठ, एक विचार। shri guruji समग्र बारह खंडों का संक्षिप्त रूप। भारतीय विचार साधना पुणे द्वारा प्रकाशित किया गया है। मैं डॉक्टर श्रीमती स्वाति सदानंद गोडबोले इन विचारों के एक पृष्ठ को प्रतिदिन वाचन के माध्यम से आप तक पहुंचाने का प्रयास कर रही हूँ। यह प्रकाशित विचार हमें प्रतिदिन प्रेरणा देते रहेंगे। आज दिनांक 18 मई का विचार, माँ के अनंत उपकार। प्रत्येक मनुष्य लिख पढ़कर जब बड़ा होता है तब उसकी माँ को यही लगता है कि वह कुछ काम धाम करे। मैंने अपने घर के दरवाजे पर बोर्ड लटकाकर वकालत करने का नाटक जरूर किया था। माँ को लगा कि मैं अब वकील बन गया। प्रत्येक माँ की यह इच्छा भी रहती है कि लड़के का विवाह हो। फिर मैं तो अपनी माँ की अनेक संतानों में से बचा हुआ इकलौता पुत्र था, इसलिए मेरे संबंध में माँ की वैसी प्रबल इच्छा होना स्वाभाविक ही था। मैं विवाह करूं इसके लिए माता-पिता ने बहुत प्रयत्न किए, किंतु ईश्वर इच्छा भिन्न थी। लड़की देखने की एक प्रथा चल पड़ी है, पता नहीं उसमें क्या होता है। नाटक देखना, सिनेमा देखना जैसी बातें तो समझ में आती है, किंतु लड़की देखना समझ में आना कठिन है। बाद में मैं जब संघ कार्य निमित्त प्रवास करने लगा तब माँ ने इतनी शीघ्रता से अपने हृदय को समझा लिया कि मुझे भी आश्चर्य हुआ। एक बार एक स्वयंसेवक की माँ मेरी माँ के पास शिकायत लेकर पहुँची कि उसका दूसरा लड़का विवाह करने से इनकार कर रहा है। मेरी माँ ने उसकी सब बात शांतिपूर्वक सुनी और समझाते हुए कहा, तुम्हारा दूसरा लड़का विवाह नहीं कर रहा, परंतु पहले का विवाह तो हो चुका है। मेरा तो इकलौता पुत्र है और वह विवाह नहीं कर रहा, फिर भी मुझे दुख नहीं हो रहा। भला तुम क्यों मन खट्टा कर रही हो? मुझे लगा कि चलो अच्छा ही हुआ, राष्ट्र कार्य के लिए एक प्रचारक मिला। इस प्रकार मेरी माँ ने संघ कार्य में मेरी सहायता ही की। ऐसी कुछ छोटी-छोटी घटनाओं का स्मरण मुझे अपनी की अपनी माँ की याद दिला रहा है। मेरी माँ सचमुच माता थी। माता के कर्तव्य अथवा जिसे हम मातृत्व के गुण कह सकते हैं वे उसमें थे, परंतु मुझे मातृभक्त नहीं कहा जा सकता। वैसी मेरी योग्यता भी नहीं है। हाँ, ऐसी श्रेष्ठ माता के पुत्र के नाते यदि मुझे यहाँ निमंत्रित किया गया हो तो वह उचित ही हुआ है।
फिर एक अन्य घटना याद आती है। मनुष्य के जन्म ग्रहण करने के पूर्व जन्मदात्री माता उसके पार्थिव शरीर का स्वतः अपने रक्त से, जन्म के पश्चात अपने दूध से तथा आगे यावत जीवन प्रेम से उसका पोषण करती है। किंतु निसर्ग नियम के अनुसार कभी न कभी तो मातृवियोग का प्रसंग आता ही है। वैसा ही प्रसंग मुझ पर भी आया। इसकी सूचना देने के लिए मैंने अपने स्वभावानुसार कुछ लोगों को, जिनके प्रति मुझे नितांत आदर है और उस मनस्थिति में भी जिनका मुझे स्मरण हुआ, उन्हें पत्र लिखे। कामकोटि पीठ के आदरणीय श्रीमद शंकराचार्य जी को भी मैंने पत्र लिखा था। उन्होंने तुरंत श्लोकों के रूप में मुझे सांत्वना देने वाला पत्र लिखा था। श्लोकों का अर्थ इस प्रकार था। अस्थि चर्ममय मानव देहधारिणी तुम्हारी माँ यद्यपि नहीं रही, किंतु वह भारत माता जो तुम्हारे समान असंख्य पुत्रों की माता है, जो केवल आज ही नहीं सहस्त्रों वर्षों से असंख्य पुत्रों की जन्मदात्री है और भविष्य में भी सहस्त्रों वर्षों तक ऐसे ही पुत्रों की माँ रहेगी, सबका धारण पोषण करने वाली पवित्र और नित्य चैतन्यमयी विराजमान है। उस भारत माता के कार्यार्थ कटिबद्ध हुए तुम्हें मातृवियोग हो ही नहीं सकता। तुम शोक न करो, तुम्हारे लिए शोक का कारण नहीं है। नहीं चाहिए पद यश गरिमा, चढ़े सभी माँ के चरणों में। नहीं चाहिए पद यश गरिमा, चढ़े सभी माँ के चरणों में। भारत माता की जय केवल, भारत माता की जय केवल। शब्द पड़े जग के कर्णों में, शब्द पड़े जग के कर्णों में। भारत माता की जय। वंदे मातरम।